नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है soil science world YouTube channel में। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की ओर से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी कर दिए गया है यहाँ पर रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर और असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर के लिए। दोस्तों, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, मैं इसमें आपको पूरी जानकारी दूंगा, कितनी नंबर ऑफ पोस्ट आई गई है, कब आपका एग्ज़ाम रहेगा, इसकी लास्ट डेट क्या रहेगी फॉर्म भरने की, आपका पे स्केल क्या रहेगा और आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या मांगी है। दोस्तों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों, आप हमारे Instagram चैनल को भी फॉलो कीजिए। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो, सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपके एप्लीकेशन फॉर्म की। तो 16 मार्च 2022 से दोस्तों आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं और इसकी लास्ट डेट 30 मार्च 2022 रहेगी। इसके बाद मैं बात करता हूँ एग्जामिनेशन डेट की, तो आपकी 26 और 27 अप्रैल को आपकी एग्ज़ाम रहेंगे। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं आपके परीक्षा शुल्क की, कि आपकी फ़ीस कितनी लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म की। तो आप यहाँ पर देख सकते हो जनरल कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये फ़ीस रहेगी एक प्रश्न पत्र की। यहाँ पर दो पेपर हो रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हो, तो एक पेपर की आपकी पाँच सौ रुपये है और S T, S C, O B C candidate के लिए यहाँ पर दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। तो दोस्तों ये आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। इसके बाद आपका देख सकते हो आपका जो यहाँ पर एग्ज़ाम होगा वो नौ से बारह बजे के बीच में रहेगा, तीन घंटे का आपके पास समय रहेगा। दोस्तों इसके बाद मैं बात करता हूँ कि यहाँ पर कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ऑल इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल है, आप भारत के नागरिक होने चाहिए। और सेकंड पॉइंट आप यहाँ पर देख सकते हो ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के निवासी नहीं है, यानी कि जब आप अदर स्टेट के स्टूडेंट हो ओनली अनरिजर्व या ओपन कैटेगरी से ही आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो डिटेल से आपको बता कर रखा है उद्यानिकी एवं प्रक्षेत्र वानिकी भोपाल में यहाँ पर रिक्रूटमेंट है। पोस्ट कोड जीरो फोर है आपका ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, जिसकी वन फोर्टी थ्री पोस्ट आई गई है। और पोस्ट कोड पाँच में यहाँ पर ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, जिसकी थर्टी सिक्स पोस्ट आई गई है। और मध्य प्रदेश वेयर हाउस लॉजिस्टिक में यहाँ पर आपकी नौ पोस्ट आई गई है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो total one eighty eight number of post आई गई है। किस कैटेगरी में कितनी पोस्ट है ये भी दोस्तों आपको यहाँ पर बता रखी है। इसके बाद दोस्तों मैं डिटेल से बात करूंगा। सबसे पहले आप देख सकते हो जो पोस्ट कोड जीरो फोर है यहाँ पर ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, जिसके वन फोर्टी थ्री पद है। इसमें आप देख सकते हो जो आपका पे स्केल रहेगा पाँच हज़ार दो सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ रुपये रहेगा, प्लस चौबीस सौ ग्रेड पे।
इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की मैं बात करता हूँ तो आपके पास एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग और हॉर्टिकल्चर में आपके पास बीएससी की डिग्री होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर बात करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हो आगे कि पोस्ट कोड फाइव दे रखा है आपको ज़ीरो फाइव ग्रामीण उद्यान विस्तार अधिकारी, जिसके आपके कितने थर्टी सिक्स पोस्ट हैं। इसमें भी आप देख सकते हो जो पे स्केल है वो आपका सेम रहेगा पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार दो सौ और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी आपकी सेम रहेगी। एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग और हॉर्टिकल्चर में आपके पास डिग्री होनी चाहिए। इसके पास असिस्टेंट क्वालिटी कंट्रोलर की आप यहाँ पर देख सकते हो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी नौ दी गई है। इसमें आपका पे स्केल पच्चीस हज़ार तीन सौ से लेकर अस्सी हज़ार पाँच सौ रुपये रहेगा। और इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री होनी चाहिए, प्लस आपके पास एक साल का कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों मैं सिलेबस की बात करता हूँ तो आप देख सकते हो आपके 200 नंबर का यहाँ पर पेपर होगा, इसमें 100 नंबर आपके एग्रीकल्चर के आएंगे और 100 नंबर आपके यहाँ पर जनरल आएंगे, सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामान्य विज्ञान और कंप्यूटर के। तो यहाँ पर 200 नंबर का आपका यहाँ पर टोटल आपका पेपर होगा दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो एक यहाँ पर मैनेजर की पोस्ट आई गई है क्वालिटी कंट्रोलर में, जिसके आपके 11 पोस्ट दी गई है टोटल। इसमें मैं पे स्केल की बात करता हूँ तो आपकी बत्तीस हज़ार आठ सौ रुपये से लेकर एक लाख तीन हज़ार छः सौ रुपये आपका पे स्केल पेमेंट रहेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम बात करते हैं तो मिनिमम साठ परसेंट अंकों के साथ आपके पास एमएससी एग्रीकल्चर या एमबीए की डिग्री होनी चाहिए, प्लस आपके पास एक साल का कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद देख सकते हो दोस्तों आप एक और पोस्ट दी गई है इसकी प्रबंधक क्वालिटी कंट्रोलर की, इसकी आपकी तीन पोस्ट आई गई है। इसमें भी आपका पे स्केल सेम रहेगा और जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो भी आपकी सेम रहेगी। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं एक और वैकेंसी आई गई है हमारे यहाँ पर, आप देख सकते हो वरिष्ठ उद्यान विकास अधिकारी, जिसकी आपकी टोटल छः पोस्ट दी गई है। इसमें आपका पे स्केल नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये रहेगा। और आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की हम बात करते हैं तो मिनिमम आपके पास एमएससी में हॉर्टिकल्चर में होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एज लिमिट की बात करता हूँ तो मैं मिनिमम 18 साल आपकी एज लिमिट होनी चाहिए और मैक्सिमम 40 साल आपकी यहाँ पर एज लिमिट होनी चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।